तो इसमें यही है कि आपको थोड़ा सा अपनी पर्सनालिटी को स्ट्रांग करना पड़ेगा और उनको आपको बोलना पड़ेगा नहीं नहीं मतलब नहीं। और कभी भी किसी को दस परसेंट ज़्यादा, दस परसेंट ज़्यादा पैसे मत दो। जो आपको वो अपना फ़ोन नंबर दे, वो फ़ोन नंबर आप गूगल पे सर्च करके चेक करो कि वही एड्रेस आ रहा है जो उनके आईडी पे है कि नहीं है। और अगर आपके कोई पैसे मार के लेके चला जाए तो जो आपने कॉन्ट्रैक्ट बनाया था और जो आपने आईडी ली थी, आप उनकी कंप्लेंट करें। हमारे यहाँ पे कैलिफोर्निया में तो Contractor स्टेट लाइसेंस बोर्ड है, तो आप उनकी वहाँ पे कंप्लेंट करें और ज़रूरत पड़े तो आप तब कोर्ट भी जाएँ। अब जो कोर्ट कचहरी है, ठीक है, कोर्ट कचहरी का तो आपको जो है जाना पड़ेगा, करना पड़ेगा। और कोई आपका पैसा कोई देखो फ्री का तो है नहीं, आपकी मेहनत का पैसा है, ठीक है। आप लोग दिहाड़ी लगा के सुबह से लेके शाम तक वो वाला पैसा कमाते हो, तो आप किसी को अपना पैसा ऐसे लेके नहीं जाने दे सकते, ओके। अगर जरूरत पड़े तो आप अपना उनको क्रेडिट कार्ड दे के आप काम करवाइए, क्रेडिट कार्ड से आप डिस्प्यूट कर सकते हैं। और हो सके तो आप उनको चेक भी आप दे दीजिए, क्योंकि चेक का भी कई बार क्या होता है कि अगर वो आपका चेक लेके चले गए और वो अगले दिन नहीं आए तो आप चेक को भी आप जो है स्टॉप करा सकते हैं, ओके। कोशिश करके आप उनको कैश नहीं दें, ओके। और कोर्ट का जो है स्मॉल क्लेम्स होता है, दस हज़ार दस हजार डॉलर तक स्मॉल क्लेम्स होता है। सब कुछ कोर्ट की जॉब जिस स्टेट में भी है आप, चाहे America में है चाहे आप कनाडा में हैं, ओके, जिस स्टेट में भी हैं आप उस, आप कोर्ट की वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे फाइल करना है, कैसे कैसे क्या करना है, वो स्टेप बाय स्टेप वहां पे सब लिखा हुआ होता है। एक्सक्यूज मी, आप जो है उसका आप आ, घर पे भी वाला केस फाइल कर सकते हैं। आजकल तो ऑनलाइन फाइल हो जाता है केस, आपको कोर्ट भी जाने की जरूरत नहीं पड़ती। और आप कोर्ट में आप जो कॉल भी कर सकते हैं, कॉल करके उनसे आप पूछ सकते हैं। हालांकि कॉल करके, कॉल करने से पहले वेबसाइट पे जाके आप देखें कि आप पॉइंट बाय पॉइंट लिखें कि उनसे क्या क्या पूछना है, क्योंकि वो भी कोर्ट वाले भी इंसान है। तो अच्छा ये होगा कि आप पहले आप अपना होमवर्क कर लें कि आपको क्या क्या क्वेश्चंस पूछने हैं, पॉइंट बाय पॉइंट उनसे पूछे, तो अगली बारी वो आप उनको कॉल करोगे तो वो आपको सही से अटेंड करेंगे। अगर आप उनको एक बच्चे की तरह, जैसे क्लासरूम में किसी को कुछ पता ही नहीं है, तो आप एकदम से आके पूछोगे तो वो भी परेशान हो जाएंगे कि यार क्या यार किससे पाला पड़ गया। समझ रहे हैं ना मैं मेरी बात आप। तो आ, मतलब मेरा ये बोलने का मतलब था कि अगर आप किसी Contractor से काम करवा रहे हैं तो अपने जो आपके पैसे हैं वो आप ज़रूर देखें और ज़रूर आप उससे जो है नेगोशिएट करें। और उसका आप जो है काम देखें, अगर वो आपके यहाँ पे काम कर रहा है तो उसका आप काम देखें, काम कैसा कर रहा है, और उसके बाद जो है फिर आप उससे काम आगे कंटिन्यू करवाइए। अगर आपको, और उससे आप पहले बातचीत करके देखिए, उसको थोड़ा सा जज करिए कि वो मतलब सिर्फ पैसे के पीछे है या उसका काम करने में भी इंटरेस्ट है। ओके, क्योंकि बहुत सारे Contractors ऐसे होते हैं जिनका सिर्फ पैसे में इंटरेस्ट होता है, उनका कुछ काम में इंटरेस्ट नहीं होता। लेकिन ऐसे भी होते हैं जो अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं। और फिर आपको यह भी गेज करना पड़ेगा कि आप जो है सामान खुद लेके आना चाहते हैं या आप उसको पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्ट देना चाहते हैं कि वो सामान के साथ आपका काम करे। क्योंकि मैंने कई सारा जो अपना काम करवाया है वो मैंने खुद सामान मंगवाया है। मतलब मैं जैसे उनके साथ स्टोर चले जाता हूँ, लोज या फिर होम डिपो, और मैं सामान परचेज के लिए पैसे दे देता हूँ, उठा के वो लोग ले आते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जैसे मेरा जैसे क्रेडिट कार्ड है तो उसमें जैसे ट्वेल्व मंथ का इंटरेस्ट फ्री है, तो मैं वो धीरे धीरे करके होम डिपो को मैं पेमेंट कर देता हूँ और मेरा सामान भी सस्ते में आ जाता है और मेरी लेबर भी वो जो है सस्ते में कर देते हैं। ठीक है, बाकी अगर आपके पास टाइम नहीं है तो फिर तो आपको उनका सारा का सारा कॉन्ट्रैक्ट आपको उनको ही देना पड़ेगा। तो ये आपको जो है गेज करना पड़ेगा। ओके, आ, बाकी जो है आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कराना तो।